अब दूसरा सवाल जो मुझे मिला है, वो फकीर अप्पा जिन्दे जी का है, वो चित्र दूर्गा जिल्य से हैं, और वो पुष्टे है, सर हम लोग हमेशा डबल इंजिन सरकार की बात करते हैं, डबल इंजिन सरकार की परिभाशा आपके लिए क्या है, डबल इंजिन सरकार से करनाटका के विकास को क्या लाब होगा, चलिए, फकीर अप्पा जी ने बहुत ये अच्छा सवाल पूझा है, डबल इंजिन सरकार के समन में पूझा है, और उसका सीधा और साधारन मतलब है, विकास की डबल रप्तार, बीते नव वर्षों का देश का अनुभव रहा है, कि जहाँ जहाँ बीजेपी की डबल इंजिन सरकार है, वहाँ वहाँ गरीब कल्यान की योजना ये तेजी से जमिन पर उतरी है, हर गरजल योजना में करनाट का देश के अगरणी राज्यों में है, क्योंकि यहाँ भी भाज़पा सरकार है, वहाँ भाज़पा सरकार है, इसलिए सम्भव हो पा रहा है, क्योंकि यहाँ डबल इं जिन सरकार है आपको मैं बताओं जो राज्यों में भाजपा सरकार नहीं है लोग तंत्र पे स्वाभाविक है लेकिन करते क्या है केंद्र सरकार की कोई भी योजना उनके हां सफल न हो उनको डर लगता है कि अगर सफल हो गई तो मोदी का जैजेकार हो जाएगा कुछ लोग तो योजना से जुड़ते ही नहीं है कुछ राज्ये ऐसे हैं वो योजना का नाम बदल देते हैं स्टिकर नया लगा देते हैं देश में एक बात आप हैरान हो जाएगे गरीबों को अनाज देने के लिए वन नेशन वन राश्रकार सुप्रिम कोड को हुकम करना पड़ा कियो कि double engine सरकार उस राज्य में नहीं थी देखे P.M किसान सम्मान निजी में यहाँ करनाटर का सरकार चार हजार उपए अपनी तरफ से भी जोड रही है, भारत सरकार 6,000 रुपए दे रही है, राज़रकार 4,000 रुपए दोनों भाज़पागी सरकार, किसान को क्या मिल रहा है, 10,000 रुपए मिल रहा है, तो वह नहीं डबल लाब, आप देख रहे हैं, कि बीते नव वर्षों मे भारत दुनिया भरके निवेशकों के लिए महत्वपुन केंदर बना है, रिकोर्ण निवेश भारत में हो रहा है, डबल इंजिन सरकार के कारान, इसका बहुत बड़ा लाब करनाटका को मिला है, अगर यहां ऐसी सरकार आएगी, जो बात बात पर केंदर सरकार जे लड़त रहेगी, योजनाओं को रोकती रहेगी, जनता जनारदन का जो भी हो जाए उनकी राजनिती चलते रहेगी, अगर यही हुआ तो सारे इंफ्रोसेक्टर के प्रोजेस को वो लटकाती रहेगी, हम रोड बना चाहेंगे, वो जमिन संबादन का कामीद धीरे धीरे करेंगे, रोजगार कैसे बन पाएंगे, यानि डबल इंजिन की सरकार का न रहने पर जनता पर डबल मार पड़ती हैं, और आप देखिए, आप सामान्य नागरिक से बात करते यह भी बता सकते हैं, कि देखो बहुत ट्रेक्टर है, हम बहुत बढ़िया काम करता है, लेकिन पहिया, आप मारूती कार का लगाद है, तो बताईए वो ट्रेक्टर चलेगा क्या, किसी के काम आएगा क्या, वो खूदी अपनी उसे बरबादी करेगा या नियू करेगा, जैसे एक ही प्रकार की वबस्ता गती तेज देती है, वैसे ही डबल इंजिन की सरकार गती तेज चोटी चोटी बाते, लोगों के साथ बैठ करके समझाईए, मद्दाताओं के साथ चर्चा करके बताना चाहिए, और बूत लेवल पर बताना चाहिए, लंबे लंबे बड़े भाशन करने की जिम्मवरी जिसकी है, वो करेंगे, हम कार्यकरताओं को तो बूत को ही जितना है और बूत पर ही हमारी शक्ति हमें लगानी है तब डबल इंजिन सरकार का असली मतलब समाज लोगों को आ जाएगा साथियों जब भी भाजपा को वो सेवा करने का मोका मिलता है तो विकास की स्पीड और स्किल दोनों बढ़ जाती है अब जैसे कुछ पार्टिया कह सकती है कि वो जो सत्ता में थी तो वो भी आवाज से जुड़ी योजना चला रही है तो उसमें नया क्या है ऐसा बोलते हैं इसका ही उत्तर है स्पीड और स्केल सोच और अप्रोच अब मैं आपको बताता हूँ कि आवास योजनाओं में हमने क्या बढ़लाव किये हैं मैं ये छोटी छोटी बाते हैं इसलिए बताता हूँ कि आप कार्यकरताओं को मतल दाताओं के बीच जाकर के बताने में सुभीदा हो जाएगे 2014 से पहले की योजनाओं में एक घर बनने में 300 दिन लगते थे अब हमारी योजना में 100 दिन से भी कम समय में घर बन जाते हैं पहले घर का आकार 20 वर्ग मीटर होता था अब घर का आकार 25 वर्ग मीटर होता है पहले की योजना में एक घर को 70-75 रुपय की मदद दी जाती थी अब यह मदद 1,30,000 रुपय याने करीब करीब डबल कर दी गई है इससे भी बड़ी बात यह है कि यह पैजे अब सीधे लाभारती के बैंक एकाउंट में भेजे जाते हैं कोई बिचोलियर नहीं, कोई कटकी कमपने नहीं पहले की आवास योजना में लाभारती की पसंद का बिलकुल ध्यान नहीं दिया जाता था हमारी सरकार की आवास योजना में घर उसमें रहने वाले परिवार की पसंद के हिसाब से बनता है पहले की आवास योजना में चार दिवारे खड़ी करके घर देने का दावा किया जाता था आज घर, बिजली, नल से जल, टॉयलेट, एलपीजी कनेक्शन, जैसी अनेक योजनाओं को साथ साथ दिया जाता है मैं आपको स्पीड और स्केल का एक और उधान देता हूँ, देश में देखिए हेल्थ कितना महत्वपुन विश्य है, आरोग्य कितना महत्वपुन विश्य है, कैसी हाल रहा, देश में पहला एम्स, 1956 में शुरू हुआ, कॉंग्रेस ने उसका भरपूर स्रे लिया, डोल बजाते रहे, बजाते रहे बस, लेकिन दूसरा एम्स कब शुरूआ, पहला तो 56 में बना, दूसरा कब शुरूआ, इसके बारे में कॉंग्रेस कुछ नहीं बोलती है, मुँपे ताला लग जाता है, आपको जानकर के हैरान होगी, दूसरा एम्स बनने में करीब करीब 50-60 सान लग दे, वर्थ 2003 में जब अटल जी की सरकार आई, तो उन्होंने और ज्यादा एम्स बनाने के बारे में योजना बनाई, ये योजना स्वास्त सेवाओं और मेडिकल सिक्षा में छेत्री असंतुलन को दूर करने के जाल दिया, बहुत जादा मांग बढ़ने और देश की जनता की मांग करने पर आधे अधूरे मन से काम किया गया है, किसी तरह 2014 तक देश में एम्स की संख्या बढ़कर के साथ पहुची, याद रखो, यानि साट साल में एम्स की संख्या एक से बढ़कर साथ हुई, लेकिन अगले नव वर्षों में जब हम आए, तो हमने देश में एम्स की संख्या को तीन गुना बढ़ा दिया, अब बताईए डबल इंजिन सरकार की ताकत है कि नहीं है, अब देश में साथ नहीं, बीस एम्स है, बीस, इसके साथ ही देश में तीन नए एम्स परतेजी से काम भी चल रहा है, यही हाल देश में मेडिकल कॉलेजो का भी था, आजादी से लेकर 2014 तक, देश में मेरिकल कॉलेजो की संख्याасть 380 थी, 400 से भी कम, हमें आने के बाद पिछले नव साल में देश में मेडिकल कॉलेजों के संक्या छेसों से भी ज़्यादा हो चुकी है बरस्टा चार के खिलाब लड़ाई में भी पहले और अब में बहुत बड़ा फरक है कॉंग्रेस ने बरस्टा चार मिटाने में कोई रुची नहीं दिखाई क्योंकि वो खुद ही बरस्टा चार का सबसे बड़ा स्थ्रोत रही है बरस्ट दोजार चौदा के बाद करप संसे लड़ाई में कितना तेजी आई है ये पुरा देश देख रहा है जंदन, आधार और मोबाईल का जो त्रिशूल है ना इस त्रिशूल ने बरस्टा चार पर बहुत बड़ा बार किया है डायरेक बेनिफिट ट्रांसफर ने देश के दो लाग पच्चत्तर हजार करोड रुपिये याद रखिये पोने तीन लाग करोड रुपिये जो चोरी होते थे गलत हातों में चले जाते थे ब्रस्टा चार होता था वो पैसे बचा लिए गए जो आज गरीवों के देश के युवाओं के काम आ रहे हैं ये जनता के वो पैसे हैं जो बिचोलियों की जेब में चला जाया करते थे हमने गवननत के हर क्षेत्र में स्केल, स्पीड, सोच और एप्रोच में आमुल चुल बदलाव किया है